नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज के अंक में हम जानेंगे कि किन महीनों में आपको घर का निर्माण करना चाहिए। सही महीने में सही तिथि को किया गया निर्माण हमेशा आर्थिक लाभ देता है। तो हम हिंदी के अनुसार शुरू करते हैं। जो शास्त्र में कहा गया है, पहला महीना है बैसाख। बैसाख माह, ये बैसाख माह आपका जो अंग्रेजी का कैलेंडर है, इसमें ये करीब करीब अप्रैल मई में पड़ता है, कभी कभी थोड़ा सा मार्च में भी पड़ जाता है। आप हिंदी के पंचांग वाले कैलेंडर देख लें तो बैसाख माह में गृह निर्माण आरंभ किया जा सकता है, ये अति शुभ माना जाता है। बैसाख माह में गृह निर्माण करने से आर्थिक लाभ बतलाया गया है शास्त्र में। धन संपदा से परिपूर्ण आर्थिक लाभ देने वाला, मानसिक समस्या कभी नहीं होती है, गौदान के बराबर फल मिलने वाला शुभ बतलाया गया है। तो आप बैसाख माह में गृह निर्माण का कार्य शुरू कर सकते हैं। दूसरा जो सबसे शुभ महीना बताया गया है वो है सावन मास। सावन मास जो अंग्रेजी के कैलेंडर के अनुसार जुलाई अगस्त के महीने में पड़ता है। ये कभी-कभी होता है ना कि थोड़ा सा आगे पीछे पड़ जाते हैं, तो इंग्लिश के अनुसार हंड्रेड परसेंट एडजस्ट नहीं होता, ये दो माह में पड़ता है। तो जुलाई अगस्त में ये पड़ता है सावन माह में। यह जो है अति उत्तम समय माना गया है गृह निर्माण प्रारंभ करने के लिए, बहुत अच्छा समय है। ऐसा घर जो है व्यापार में लाभ देता है, धन आगमन बहुत होती है, सगे संबंधियां तक इस घर वालों के प्रसन्न रहते हैं, मतलब ये अति शुभ होता है। तीसरा माह जो अति शुभ बतलाया गया है वो है कार्तिक माह। हालांकि कुछ विद्वान कार्तिक माह को काट देते हैं कि ये अच्छा नहीं है, लेकिन जो मत्स्य पुराण में स्पष्ट कहा गया है कार्तिक माह के विषय में कि कार्तिक माह में किया गया निर्माण से धन्य धान से परिपूर्णता रहती है ऐसे घर में। अगर आप अपना भवन कार्तिक माह में प्रारंभ करते हैं, यह कार्तिक माह आपको अक्टूबर नवंबर अंग्रेजी के कैलेंडर के अनुसार अक्टूबर नवंबर के आसपास पड़ता है। आप पंचांग कैलेंडर से इसे स्पष्ट कर सकते हैं। धन्य धान्य से परिपूर्ण रहने के लिए निर्माण करें। नेक्स्ट जिसके विषय में कहा गया है वो है मार्गशीर्ष। मार्गशीर्ष माह ये नवंबर दिसंबर में पड़ता है। ये उन आर्थिक उन्नति के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है यह माह। इस माह में निर्माण कराने वाले जातक हमेशा आर्थिक रूप से संपन्न होते हैं। अन्न और धान्य की कभी कमी नहीं होगी, ऐसा शास्त्र में लिखा है। अन्न की तो कभी कमी नहीं होगी, आपके द्वार पे आने वाला व्यक्ति भोजन करके ही जाएगा, ऐसा शास्त्र में लिखा गया है स्पष्ट रूप से।
फागुन माह, फागुन माह भी सर्वोत्तम माना गया है निर्माण कार्य के संबंध में। अगर आप नए भवन का निर्माण कार्य करने जा रहे हैं तो फागुन माह में अवश्य प्रारंभ कर सकते हैं। इस माह में किए गए निर्माण कार्य वाले घर में रहने से आपको हमेशा लाभ होगा। जब इंग्लिश के कैलेंडर के अनुसार जब देखा जाता है तो ये फरवरी और मार्च माह में पड़ता है। गृह निर्माण आप जब भी करें तो वास्तु का विशेष ध्यान रखें। वास्तु के अनुसार बनवाए गए भवन का प्लान, नक्शा या मानचित्र सर्वथा उचित होता है कि किस जगह पर किस स्थान पे आपको किन चीज़ों का प्रयोग करना है। तो वास्तु का विशेष ध्यान रखते हुए ही आप भवन का निर्माण करावें। आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में। धन्यवाद।